Deoghar में सोमवार को शुरू हुए income tax की रेड आज मंगलवार को भी जारी है। आज Deoghar के पूर्व मेयर, पूर्व Deputy Mayor सहित कई कारोबारी के घर दूसरे दिन भी कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच income tax की रेड जारी है। पहले दिन हुए रेड में सूत्रों के हवाले से यह जानकारी मिली है कि इन कारोबारियों के आवास और प्रतिष्ठान से लाखों रुपए जब्त भी हुए हैं। इसके अलावा पिछले कई वर्षों में उनकी आमदनी में लगातार वृद्धि हुई है। इनके आमदनी का पहले क्या स्रोत था और अचानक इसमें वृद्धि कैसे हुई, इन तमाम स्रोत का income tax पता लगा रही है। बताया जा रहा है कि बालानंद आश्रम के चारुशिला ट्रस्ट की जमीन की खरीद बिक्री से संबंधित दस्तावेज भी income tax खंगाल रही है। इसके अलावा सूत्र बताते हैं कि अब तक की अर्जित की हुई संपत्ति का भी लेखा जोखा income tax खंगाल रही है। Deoghar में कल से ही 12 आवास और प्रतिष्ठान पर छापेमारी जारी है। इन तमाम कारोबारी के द्वारा लंबे समय से जमीन के कारोबार संलिप्त है, लेकिन पिछले पांच सालों में इनकी संपत्ति में बेतहाशा वृद्धि हुई है। Income tax raid की चारुशिला ट्रस्ट और संस्कृत विद्यालय के जमीन सहित कई नामचीन जमीन खरीद बिक्री से मामले से संबंधित दस्तावेज भी income tax खंगाल रही है। Income tax के द्वारा महेश लाट, सुशील सुल्तानिया, उमाशंकर सिंह, ब्रजेश राय, संजय मालवीय, राज नारायण खवाड़े, संजय नंद झा, नंद किशोर दास, महेश मिश्रा, विनोद वर्मा शामिल हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, Sabrang Samachar.